हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं RB Singh RB Etech channel में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे thermostat के बारे में, जो कि डीजल इंजन के वाटर सर्किट के वाटर आउटलेट लाइन में लगा रहता है, जिसका मुख्य कार्य होता है इंजन का वर्किंग टेम्परेचर मेंटेन करके रखना, यानी जब नीड हो तब जा कर के इंजन का वाटर कूलिंग के लिए रेडिएटर में जाए, अदरवाइज इंजन के अंदर ही सर्कुलेट करता रहे। Thermostat valve इंजन के टेम्परेचर के अकॉर्डिंग ओपन और क्लोज होता है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे डिटेल में thermostat के बारे में और देखेंगे किस तरीके से कार्य करता है, यानी टेम्परेचर बढ़ने पे कैसे एक वाल्व ओपन होता है और दूसरा वाल्व क्लोज हो जाता है और टेम्परेचर घटने में ये दोबारा अपनी पुरानी स्थिति में आ जाता है। यानी thermostat की वर्किंग प्रिंसिपल के बारे में डिस्कस करेंगे और इसके एडवांटेज, यानी सर्किट में लगाने से क्या एडवांटेज हैं और इसके ना लगाने से क्या नुकसान है इंजन को, उसके बारे में डिटेल में जानकारी लेंगे। तो पूरा वीडियो देखने के लिए हमारे साथ बने रहें। जो ये सामने आप देख रहे हैं ये है thermostat. मुख्यतः किसी भी thermostat में तीन पोर्ट होते हैं, यानी एक से वाटर इनलेट करता है, यानी जो इंजन का गर्म पानी आता है वो इनलेट होता है, इस पोर्ट से अंदर में पानी जाता है और इंजन की रनिंग कंडीशन में ये ऊपर वाले पोर्ट से बाहर निकल जाता है। ये है इनलेट पोर्ट और ये है आउटलेट पोर्ट, और जो ये साइड में लगा हुआ है छोटा सा, ये है इसका बाईपास पोर्ट। और जब तक इंजन का टेम्परेचर मेंटेन नहीं होता है तो इनलेट पोर्ट से इंसर्ट होगा वाटर और साइड से बाईपास से निकल जाएगा, यानी रेडिएटर को कूल होने के लिए नहीं जाएगा, ये डायरेक्ट वाटर पंप से कनेक्टेड रहता है और कूलेंट जो है वाटर पंप के सक्शन में जाएगा और फिर से इंजन के अंदर सर्कुलेट करेगा और यहीं से दोबारा चलता रहेगा जब तक कि इंजन का टेम्परेचर हमारा 75 प्लस नहीं जाएगा, यानी जब तक इंजन का वर्किंग टेम्परेचर नहीं आ जाएगा, वर्किंग टेम्परेचर यानी 74 सेल्सियस जब तक टेम्परेचर मेंटेन नहीं होगा तब तक ये ऐसे ही इंजन के सर्किट में चलता रहेगा और रेडिएटर को कूल होने के लिए नहीं जाएगा। और जैसे ही 74 टेम्परेचर मेंटेन हो जाएगा उसके बाद में ये हमारा बाईपास वाला वाल्व क्लोज हो जाएगा और सीधा ये जो एरो मार्क दिख रहा है ये सर्किट चालू हो जाएगा और हमारा जो कूलेंट है वो रेडिएटर में कूल होने के लिए चला जाएगा। सामान्यतः जो इंजन का वर्किंग टेम्परेचर होता है वो 75 टू 85 होता है, लेकिन ये 90 तक भी चलता है। 90 के ऊपर अगर टेम्परेचर जाता है it means engine overheat हो रहा है। और किसी भी हालत में इंजन को 70 डिग्री से कम टेम्परेचर पे नहीं चलाना चाहिए, क्योंकि वो उसके लिए हेल्दी नहीं होता है। उसका भी रीज़न आगे आपको बताएंगे। तो जो ये आप सामने देख रहे हैं ये है thermostat की बॉडी और इसके अंदर में एलिमेंट लगा हुआ है, सारा खेल एलिमेंट का ही होता है। Thermostat की ओपनिंग की रेंज के अकॉर्डिंग ये कई रेंज में आते हैं, जैसे कि हमारा 65 डिग्री पे होते हैं कुछ और कुछ 75 के अराउंड में होते हैं, और जो व्हीकल वाले इंजन रहते हैं उनमें 85 की रेंज में भी ओपन होते हैं। तो अब चलते हैं एक नज़र इसके एलिमेंट पे डालते हैं।
तो जो ये सामने देख रहे हैं यही है thermostat का एलिमेंट। इसमें मुख्य जो पार्ट होते हैं तो ये है हमारा मेन वाल्व। ये हमारा ओपन होता है रेडिएटर साइड में, यानी जब टेम्परेचर हमारा मेंटेन हो जाता है 75 हो जाता है तब जा कर के ये ओपन होता है। और उसी समय में ये हमारा है बाईपास वाल्व। जब हमारा वर्किंग टेम्परेचर मेंटेन हो जाता है उस समय ये क्लोज हो जाता है, यानी सारा पानी जो है हमारा रेडिएटर को जाएगा कूल होने के लिए। और सामने जो देख रहे हैं ये है स्प्रिंग। इसमें बेसिकली दो स्प्रिंग लगी रहती है जो वाल्व को पूरी तरीके से क्लोज करके रखती है, यानी ये स्प्रिंग्स चार सिलेंडर के विरुद्ध पूरी ताकत से वाल्व को बंद किए रहती है ताकि किसी तरीके से वाटर लीकेज ना होने पाए। और जो अब आप देख रहे हैं पीला वाला भाग है, इसको बोलते हैं चार्ज सिलेंडर। यही सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है इस thermostat valve का। इस चार्ज सिलेंडर के अंदर में वैक्स भरा रहता है जो कि टेम्परेचर पड़ने पे एक्सपेंड करता है, जिसके कारण ये वाल्व ओपन और क्लोज होता है। बेसिकली होता क्या है, जब इंजन का टेम्परेचर बढ़ना शुरू होता है तो चार्ज सिलेंडर के अंदर भरा हुआ वैक्स फैलने लगता है। उसके फैलने से हमारा मेन वाल्व ओपन हो जाता है और उसके ओपन होते ही ये अपना बाईपास वाला वाल्व जो है वो क्लोज हो जाता है और हमारा वाटर सर्किट पूरी तरीके से चलने लगता है। यानी जो हमारा कूलेंट है वो रेडिएटर में जा कर के फिर वाटर पंप के थ्रू होते हुए इंजन के जॉकेट में होते हुए वाटर मैनिफोल्ड के थ्रू आ कर के thermostat से होते हुए फिर रेडिएटर में कूल होने के लिए चला जाता है। Thermostat के एलिमेंट्स तीन तरीके के आते हैं। एक होता है पहला, जो सबसे पहला है वो होता है बेलो टाइप वाल्व। ऐसे वाल्व में हमारा जैसा कि अभी हमने देखा है चार्ज सिलेंडर, उसकी जगह पे बेलो लगा रहता है और बेलो के अंदर में अल्कोहल या ईथर भरा रहता है जो कि टेम्परेचर बढ़ने पे एक्सपेंड होता है और उसके एक्सपेंड होने से वाल्व ओपन और क्लोज होता है। जो दूसरे टाइप का आता है वो बायोमेटलिक टाइप का वाल्व आता है। इसके अंदर में दो बायोमेटलिक स्ट्रिप लगी रहती हैं जो कि टेम्परेचर बढ़ने पे एक्सपेंशन होता है उनके अंदर में, जिसके कारण से ये वाल्व ओपन और क्लोज होता है। और अब देखते हैं सबसे लास्ट यानी तीसरा और सबसे कॉमन वाल्व जो आता है वो होता है पीलेट टाइप वाल्व। इसके अंदर वैक्स भरा रहता है जो कि टेम्परेचर बढ़ने पे ये एक्सपेंड होता है और इसके एक्सपेंड होने से इसका वाल्व ओपन और क्लोज होता है। बेसिकली मेन वाल्व ओपन होता है और उसके साथ ही जब मेन वाल्व ओपन होता है उसी रॉड के ऊपर में हमारा बाईपास वाल्व लगा है वो क्लोज हो जाता है। तो अब चलते हैं इस thermostat valve को टेम्परेचर देते हैं, यानी वाटर में डालते हैं गर्म वाटर में और देखते हैं कितने टेम्परेचर पे ओपन हो रहा है। इसके लिए हमने लिया है एक पैन और साथ में एक हीटर तथा एक डिजिटल टेम्परेचर गेज, और इसको हमने पानी में डाल दिया है और डिजिटल टेम्परेचर गेज से हम इसका टेम्परेचर देखेंगे और देखेंगे कितने टेम्परेचर पे फुल्ली ओपन हो जा रहा है। अभी वाटर का टेम्परेचर 38 है और इसको टाइम देते हैं पूरी तरीके से गर्म होने के लिए। जब तक पानी गर्म हो रहा है तब तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।
जैसा कि हम देख रहे हैं, हमारा वाटर का टेम्परेचर 75 टू 80 आ चुका है और thermostat भी हमारा पूरी तरीके से ओपन हो चुका है। जैसा कि आप देख रहे हैं, वाल पूरा ओपन हो चुका है। अब इस कंडीशन में ये रेडिएटर को वाटर जाने के लिए परमिट करेगा। तो thermostat चेक करने का सबसे सटीक तरीका यही होता है। वैसे भी thermostat को इंजन में लगे लगे भी चेक किया जा सकता है। इंजन को चालू करेंगे और एक नज़र हम इसके टेम्परेचर गेज पे रखेंगे और एक हाथ से हम देखेंगे कि thermostat जैसे ही वो ओपन होगा तो इसकी मेन लाइन गर्म होना शुरू हो जाएगी। यानी thermostat के पहले वाला जो पाइप रहेगा वो तो इंजन चलते ही गर्म होने लगता है, लेकिन जब thermostat ओपन हो जाएगा उसके बाद में इसका जो रेडिएटर साइड वाला पाइप है वो गर्म होने लगता है और उस समय हम टेम्परेचर देख लेंगे और हमको पता हो जाएगा कि thermostat कितने टेम्परेचर पे ओपन हो रहा है। तो चलते हैं, एक नज़र डालते हैं वाटर सर्किट के ऊपर में। तो हमारा thermostat लगा रहता है वाटर के आउटलेट वाले पाइप में, यानी वाटर मैनीफोल्ड के पाइप से लगा रहता है, जैसा कि आप देख रहे हैं। और जब हमारा इंजन चलता है और टेम्परेचर हमारा मेंटेन नहीं होता है, यानी बिलो 75 रहता है, 75 डिग्री से नीचे रहता है, उस समय हमारा ये सर्किट चलता है, यानी वाल बंद रहता है, इसलिए यहीं से वाटर जो है रेडिएटर में ना जा कर के बाईपास हो जाता है और बाईपास पाइप हमारा वाटर पंप के सक्शन पाइप में जुड़ा रहता है और यहीं से वाटर पंप इस पानी को सक करेगा और डिस्चार्ज जो है इसका एक ऑयल कूलर में चला जाता है। ऑयल कूलर से ये वाटर जैकेट में घुस जाता है और वहाँ से लाइनर को कूल करने के बाद में वाटर मैनीफोल्ड में पहुँच जाता है। ये है ऊपर वाला वाटर मैनीफोल्ड और वाटर मैनीफोल्ड से होता हुआ ये दोबारा अपना thermostat को पहुंच जाता है। अगर इंजन का टेम्परेचर 75 डिग्री से कम होगा तो ये दोबारा बाईपास पाइप से होता हुआ वाटर पंप को पहुंच जाएगा। अगर ये 75 के अबव होगा तो ये रेडिएटर को कूल होने के लिए चला जाएगा। अब चलते हैं thermostat लगाने के एडवांटेज पे एक नज़र डालते हैं। thermostat लगाने से हमारा फ़ायदा ये रहता है कि हमारा इंजन का जो टेम्परेचर है बहुत ही क्विकली मेंटेन हो जाता है, यानी लगभग 2-3 मिनट के अंदर ही हमारा वर्किंग टेम्परेचर यानी 75 डिग्री से अबव हो जाता है। जैसा कि इंजन का वर्किंग टेम्परेचर होता है 75 टू 85 और ये 90 टेम्परेचर तक भी चलता है। 90 के ऊपर टेम्परेचर चलना जो होता है वो इंजन ओवर हीटिंग कहलाता है। अगर thermostat नहीं लगा होगा तो इंजन का जो वर्किंग टेम्परेचर है वो बहुत ही देर में आएगा। जैसा कि आपको पता है कि इंजन चलते समय इसमें हीट जनरेट होती है और हीट जनरेट के कारण इसके पार्टों में थर्मल एक्सपेंशन होता है और थर्मल एक्सपेंशन होने के बाद में जो इसका वर्किंग टेम्परेचर होता है 85 के अराउंड में, 85 पे जो थर्मल एक्सपेंशन होता है उस समय जो कंप्रेशन बनता है वो प्रॉपर इंजन के लिए हेल्दी होता है। जैसा कि फिगर में आप देख रहे हैं, ये लाइनर के अंदर रिंग डला हुआ है और रिंग के एंड पे ये गैप दिख रहा है। इस गैप से कंप्रेशन लीकेज होता है और जब हमारा टेम्परेचर 85 हो जाता है तब ये ये जो क्लियरेंस है बहुत ही नॉमिनल रह जाता है, जिससे कंप्रेशन लीकेज नहीं होता है। और कंप्रेसर ना लीकेज होने से प्रॉपर कंबस्चन होता है और इंजन स्मूथ चलता है, प्लस इंजन की फ्यूल एफिशिएंसी भी अच्छी मिलती है। जैसा कि हमने देखा, thermostat लगने से जो हमको एडवांटेज होते हैं वो होते हैं फ्यूल की खपत कम होती है, यानी फ्यूल एफिशिएंसी अच्छी मिलती है, यानी टेम्परेचर जल्दी आने से हमारा कंबस्चन अच्छा होता है, जिसके कारण से हमारी फ्यूल एफिशिएंसी अच्छी मिलती है। और कार्बन डिपॉजिट नहीं होता है। कार्बन डिपॉजिट ना होने के कारण से हमारा इंजन का वेयर एंड टेयर कम होता है, यानी इंजन को लॉन्गर लाइफ मिलती है, यानी काफ़ी दिन तक इंजन स्मूथली चलता रहता है। और यहीं पे अगर हमारा thermostat ना लगा हो तो हमारा टेम्परेचर बहुत देर में आएगा। जितनी देर तक टेम्परेचर नहीं आएगा उतनी देर तक हमारा कंप्रेशन लीकेज होगा और कंप्रेशन लीकेज होने के कारण से हमारा प्रॉपर कंबस्चन नहीं होगा, जिसके कारण से हमारा फ्यूल की कंजम्पशन ज़्यादा होगा और कार्बन डिपॉजिट ज़्यादा होगा, जिसके कारण से इंजन की लाइफ ही कम मिलेगी। तो इस वीडियो को हम यहीं विराम देंगे। आई होप आपको thermostat के बारे में ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर ये जानकारी अच्छी लगी है तो कृपया कमेंट करके अवश्य बताएं। वीडियो में अंत तक हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद। और डीजल इंजन से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें तथा बेल आइकन भी दबा दें ताकि हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और फोर स्ट्रोक डीजल इंजन से रिलेटेड किसी भी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो कृपया कमेंट में अवश्य बताएं, हम उस टॉपिक पे वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करेंगे। वीडियो में अंत तक हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद। Thank you for watching. जय हिंद।